पूरे उत्तर प्रदेश में जिन लोगों ने गरीबों के नाम के पीछे छुपकर मात्र फ्री राशन के नाम पर फिर से योगी सरकार को सत्ता लोटाई अब उन पर बड़ी गाज गिरने वाली है सुल्तानपूर अमेठी राइबरेली समेथ कई जिलों में प्रशासन ने मुफ्त में राशन लपेटने वालों से वसूली करने की ठान ली है नमस्कार मैं हूँ किरन आप देख रहे हैं न्यूस टाइम नेशन जिन लोगों ने फ्री राशन का सुख लिया अब प्रशासन उनसे घर खोद वसूली करेगा जी हाँ बात डराने वाली जरूर है लेकिन सच है आपको बता दे बांदा जिले से जिलाधिकारी अनुराग पटेल का ये लेटर जम कर वाइरल हो रहा है इस लेटर में लिखा है कि राश्ट्री खाद्य सुरक्षा अधिनियम के अंतरगर जन्पद के प्रचलित अंतियोदे की राशन कार्ड लाभार्थियों को सूचित किया जाता है कि अंतियोदे राशन कार्ड धारक ऐसे समस्त परिवार जिनके पास मोटर साइकल, पक्का मक क्रिशी योगी भूमी, रंगीन टीवी या कोई निश्चित वेवसाय आदी है वे अपात रहें। ऐसे समस्त कार्ड धारकों को सचेत किया जाता है कि साथ दिन के अंदर अपना राशन कार्ड समर्पित कर दें, अन्यथा उन पर वैधानिक कार्यवाही की जाएगी। यानि प्रशासन का सीधा कहना है कि अगर जिले में किसी भी अंतियोदे राशन कार्ड धारक के घर में मोटर साइकल या टीवी है या फिर उसका मकान अब पक्का बन चुका है तो उन्हें एक हफते के अंदर अपना राशन कार्ड सरेंडर करना होगा। अगर ऐसा किसी ने नहीं किया तो जाच के दोरान दोशी पाये जाने पर ऐसे परिवार से 24 रुपए प्रतिकिलो गेहू और 32 रुपए प्रतिकिलो चावल के साथ राशन में मिलने वाली चीनी, तेल, चना और नमक की बाजार के मूली की दर से वसूली की जाएगी। जानकारी के मुताबिक सिर्फ बांदा में ही सवा 3 लाफ राशन कार्ड धारक गरीब बनकर राशन ले रहे हैं जो की एसी से लेकर कार्ड तक कई सुविधाओं से लेस हैं। प्रशासन के आदेश जारी करने के बाद से पूरे जिले में अफरात अफरी का माहौल बना हुआ है। वही जिला पूरती अधिकारी वैदुर रह्मान ने बताया कि चेतावनी का असर भी दिखाई दे रहा है। अभी तक जिले में 300 से जादा कार्ड धारकों ने अपने र रुपयों की भरपाई कराई जाएगी। और हो सकता है कि जिले में इस आदेश को सफलता मिलने के बाद इसे पूरे प्रदेश में लागू कर दिया जाए। आपको हमारी ये खबर कैसी लगी हमें ये कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। अगर आप पेस्बुक पर ये वीडियो देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक करके पेज को फॉलो करें। साथी साथ अगर आप यूट्यूब पर इस खबर से रूबरू हो रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना बिलकुल ना भूलें। नमस्कार।